नमस्कार, न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर।
धर्म सापेक्ष रामराज्यवादी राष्ट्रोत्कर्ष महाअभियान के तहत महोबा पधारे महास्वामी धर्म मर्दत्त महाराज एवं अभियान के अंतर्गत संपर्क प्रमुख आचार्य गंगा सागर महाराज ने मौजूदा सरकारों को दिशाहीनता का शिकार बताते हुए गौरक्षा व गौ संरक्षण की वास्तविक स्थिति को लेकर पनवाड़ी, कुलपहाड़ एवं जैतपुर आदि जगहों में भ्रमण करते हुए गौवंश की स्थिति पर चिंता जताई है। महास्वामी धर्मदत्त महाराज का मानना है कि धर्म की जय हो, अधर्म का विनाश प्राणियों में आत्मसात करके ही देश और दुनिया को एक ही सही दिशा दी जा सकती है। शहर के एक होटल में प्रेस वार्ता के दौरान उन्होंने बताया कि बहुतेरे राजनीतिक संगठन व इनके लोग गौमाता के नाम पर केवल अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। लाखों करोड़ों की परियोजनाएँ संचालित होने के बावजूद गौवंश की स्थिति दयनीय है। शासन सत्ता के इतने प्रयासों के बावजूद गौवंश सड़क पर घूमते और भूख प्यास से मरते देखे जाते हैं। राजनीति में गाय को लेकर बातें सभी करते हैं, लेकिन गौ संरक्षण की दिशा में जितना भी काम हुआ है वो संतोषजनक नहीं है। विश्वगुरु भारत परिषद के चित्रकूट मंडल प्रभारी उमेश यादव ने बताया कि उनके बुलावे पर ही दिल्ली के खजुराहो के रास्ते महास्वामी धर्मदत्त महाराज एवं आचार्य गंगा सागर महाराज महोबा में वीरों की इस पुण्य धरा पर पधारे हैं। संत हमारे सनातन समाज को आईना दिखाने के साथ साथ मार्ग प्रशस्त करने का काम करते हैं।
बुंदेलखंड में देखा जाए महाराज जी तो बहुत बुरी स्थिति है गौवंशों की। किस नज़रिए से देखते हैं सरकार के इस रवैये को?
जी। सरकार का रवैया शिथिल है और गुरु गोरखनाथ ने एक पद कहा है, कथनी कथे सो शिष्य हमारा, वेद पढ़े सो नाती, और रहनी रहे सो गुरु हमारा, हम रहता का साथी। हमारे पूज्य महाराज श्री महास्वामी श्री धर्मदत्त जी महाराज जो बोलते हैं उस पर जीवन जीते हैं। ऐसा कहीं आपको दुनिया में, भारत में नहीं। मुझे बहुत लोगों ने चाहा कि मैं किसी पार्टी को ज्वाइन कर लूँ, मैंने कभी नहीं किया। मैं आज चौंसठवें वर्ष में प्रवेश कर रहा हूँ, नौ साल की उम्र से मैं निकला हुआ हूँ। मैंने पूरे देश को सैकड़ों बार परिक्रमा किया है। मैं चार शहरों में बैठता हूँ, दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता, चेन्नई, सात सात दिन, और चालीस सालों से बैठ रहा हूँ। लेकिन मैंने ऐसा महापुरुष नहीं देखा। ये केवल समाज के और संसार के लिए जी रहे हैं, इनका कोई अपना लेना देना नहीं है। और जो बात ये कहते हैं उस पर जी जीवन जीते हैं। तो जो हम कहें उस पर हम जीवन जी के दिखावें। रहनी रहने का मतलब है जो हम कहें वैसा रहें, और नहीं तो हम वो बात ना कहें। अभी तक राजनीति में वो बात देखने को नहीं मिलती है। गाय के लिए सब बातें कर रहे हैं, लेकिन गाय वैसी की वैसी कट रही है। गाय वैसी की वैसी देश और विदेशों में जा रही है, कट करके उसका मांस बेचा जा रहा है और उस ऊपर से हम कह रहे हैं कि गाय हमारी माँ है। तो हमारी कथनी में, हमारी रहनी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। कबीर भी कहते हैं, तेरा जन एकाध है कोई, एकाध है कोई पूरी पृथ्वी में, भारत में नहीं। कौन है उसका जन? जो सृष्टि के लिए, समाज के लिए सामान्य रूप से कार्य करे, कोई जरा सा भी भेदभाव न हो। बैरी हु राम बड़ाई करहीं। हम कहते तो हैं कि राम राज्य हम लाना चाहते, लेकिन बैरी भी, शत्रु भी राम की बड़ाई करते हैं। और राम कैसा राज्य चाहते थे, राम ने कैसा राज्य करके दिखाया। भरत को, राम को नहीं साधु कहा सरस्वती ने, तात भरत तुम सब विधि साधु, भरत को साधु कहा। तो हमारे महाराजा श्री का जो कथन है, हम लोग समाज में इसीलिए निकले हुए हैं। हमने पूरे जीवन ज्योतिष का कार्य किया, रामायण, गीता, वेद, पुराण, कुरान, बाइबिल, ग्रंथबानी, धम्मपद, कुंद कुंद, समय सार, आप चाहे जिसमें मुझसे सुन लीजिए, मैं चार चार छः छः घंटे बोलता हूँ, लेकिन मैंने ऐसा महापुरुष नहीं देखा है। और मैं चाहता हूँ, उमेश को मैंने इसीलिए महाराजा श्री से जोड़ा और मैं जगह जगह जा रहा हूँ, घूम रहा हूँ। जब राजा दिलीप के कोई संतान नहीं हो रही थी तो गुरु वशिष्ठ ने उन्हें कहा कि तुम गाय की सेवा करो। तो नंदनी को लेकर के राजा दिलीप उसकी सेवा करने लगे। स्थितः स्थिताम उच्चलित प्रयाताम निषेदुसीम आसन बद्ध धीरः और जलाभिलाषी जलम आददानाम छायैव ताम भूपति ही अन्वगच्छत। इतना बड़ा राजा दिलीप जो स्वर्ग तक रथ ले जाता था, सूर्योदय से सूर्यास्त तक जिनका राज्य चलता था, इतना बड़ा राजा गाय की कैसी सेवा कर रहा है। गाय के बैठ जाने पर बैठता है, गाय के खड़े हो जाने पर खड़ा होता है, गाय के चल देने पर उसके पीछे पीछे चलता है, गाय जब सो जाती है तब सोता है, गाय के जगने के पहले जग जाता है, मानो गाय की परछाई हो गया हो, इस तरह राजा दिलीप उनकी सेवा कर रहा है। तो गाय की सेवा ऐसी कोई करे तो माना जाएगा कि सच्चे में वो राजा है। धन्यवाद।
आगमन हुआ है और क्या उद्देश्य क्या उद्देश्य लेकर आप चले हैं?
मैं मैं हाँ, मैं दिल्ली से कल आया खजुराहो। यहाँ पर हमारे विश्वगुरु भारत परिषद के मंडल प्रभारी हैं उमेश यादव जी। ये तमाम लोगों को लेकर के खजुराहो से हमें यहाँ ले आए। अभी मैं यहाँ पर होटल अवध में हूँ। हम लोगों का धर्म सापेक्ष रामराज्यवादी राष्ट्रोत्कर्ष महाअभियान यात्रा जहाँ तहाँ चलता रहता है।
उसी क्रम में हम और हमारे अंतर्राष्ट्रीय संपर्क प्रमुख गंगा सागर परमहंस जी भी हमारे साथ हैं। तो हम लोग यहाँ पर आए और यहाँ पर जिसमें हमें कई क्षेत्र में दौरा कराया, यहाँ का जो मंडल प्रभारी है हमारे, तो यहाँ पर हमने देखा तो यहाँ पर स्थिति खराब है। यहाँ पर लोगों को न्याय नहीं मिल पा रहा है। किसी भी राष्ट्रीय प्रांतीय सरकारों का प्रशासन उसके राष्ट्रीय प्रांतीय चेतना का दर्पण होता है। धर्मस्य तत्वम निहितम गुहायाम, धर्म का तत्व बहुत गहन है, मगर उसका सीधा सरल अर्थ हुआ सत्य न्याय। जैसे हमें भूख या प्यास लगेगी तो हम अपने जीवन रक्षा के लिए सत्य बोलेंगे कि हमें भूख लगी है, हमें प्यास लगी है। जगत की स्थिति एवं पोषण के लिए धर्म की महत्व उपयोगिता को आंकने के लिए सत्य पर्याप्त है। जो तो सत्य जो है वो धर्म, सत्य न्याय, धर्म का सरल साधारण अर्थ हुआ सत्य न्याय। आज सत्य न्याय का गला घोटा जा रहा है इतने बड़े उत्तर प्रदेश में, इससे हम लोग बहुत मर्माहत हैं, क्योंकि ये योगी जी के का राज्य है। यहाँ पर प्रशासनिक व्यवस्था, किसी भी राष्ट्रीय प्रांतीय सरकारों का प्रशासन उसके राष्ट्रीय प्रांतीय चेतना का दर्पण होता है। अभी हम लोग माघ मेला में गए थे, वहीं से आ, आए आए हम लोग भ्रमण करके, वहाँ काफी दिनों हम लोग कल्पवास किया। वहाँ पर भी तमाम अव्यवस्थाएं हैं। संतों को वहाँ के अराजक तत्वों द्वारा धमकी दिया जा रहा है और तमाम तरह से परेशान किया जा रहा है। इससे के लिए हम चाहेंगे कि अगले वर्ष कुंभ है, योगी जी अच्छी व्यवस्था करें। अभी लोकसभा चुनाव है, इसमें भी तमाम अव्यवस्थाएं हैं। अभी आप देखिए, अव्यवस्था के चलते ही तमाम बड़ी-बड़ी घटनाएं हो जा रही हैं। इसके लिए मैं चाहूँगा कि योगी जी इस पर ध्यान दें, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि निःशुल्क शिक्षा, निःशुल्क चिकित्सा, त्वरित न्याय भारतवर्ष में होना चाहिए। तभी वो राम राज्य कह ले, ईश्वर राज्य कह ले, कृष्ण राज्य कह ले। हम लोग राम राज्यवादी हैं और भारत विश्व ही नहीं समस्त ब्रह्मांड का कल्याण चाहते हैं। आज हिंदू धर्म में कोई सार्वभौम धर्म गुरु न होने से बहुत नकली लोग सक्रिय हो गए हैं, जो कि जनता का शोषण कर रहे हैं। ऐसे लोगों को रोकने के लिए एक धर्म आयोग बनना चाहिए।